गूड इवनिंग डियर स्टूडेंट्स हमारा आज का टोपिक है ब्लड क्लोटिंग या ब्लड कोईगिलेशन जो ब्लड है एक तरल या लिकुड टिशू है जो सामानता श्रीर के बंद नलिकाओं जिसे ब्लड वैसल्स या रख्त वाहिकाओं कहते हैं उसमें बैता है प्रन्तु रख्त का या ब्लड का एक स्पेसिफिक यो प्रॉपर्टी है वो यह है कि ये नलिकाओं जब तक बहता है तो ये लिकुड फॉर्म में होता है प्रन्तु जब शरीर पर कोई चोट लगती है तो उस थान की जो ब्लड वैसल्स हैं ये शतिग रस्त हो जाते हैं या रक्त बाहर निकलने लगता है रक्त के बाहर निकलने के कुछ समय बाद लगबग तीन से आठ मिनट तक ये जो लिकुड ब्लड है ये सेमी सॉलिड जैली के रूप में कनवर्ट हो जाता है जिससे कि हमारे जो गाब होता है वहां से ब्लड बहना बंद हो जाता है जो या थक्का जमना या ब्लड क्लोटिंग कहते हैं मनुश्य के रक्त का एक नमूना अगर लिया जाए तो ये तरल रक्त तीन से आठ मिनिट एवरेज जो है छे मिनिट में जैली समान पदार्थ में परिवर्तित हो जाता है जो साथ में जो सीरम है वो अलग हो जाता है इस जैली इसमान पदार्थ को हम थक्का या क्लोट कहते हैं कई बार हमारे को ओपरेशन के लिए टाइम में ये इस परकार के टेस्ट करवा जाते हैं इस विक ख्लोटिंग टाइम या ब्लेटिंग टाइम केल्कुलेट किये जाता है ताकि कोई ऐसी सर्ज़री में कोई ऐसी दिक्कत हो जाए कि अगर क्लोटिंग टाइम जादा है तो उस साफ से ववस्ता कर ली जाए समाने अवस्ता में रक्त वाहिकाओं में रक्त का थपका नहीं बनता है श्रीर के अंदर क्योंकि रक्त के अंदर हीपेरिन नमक एंटिकोगलिंड पदार्थ पाय जाता है जो रक्त का थक्का नहीं बनने देता है हमारी बोड़ी के अंदर यह हीपेरिन का जो निर्मान है यह यकरत में होता है और यकरत से यह ब्लड में रहता है कभी कभी बिना चोट लगने के बाद भी समयने रक्त वाहिकाओं में रक्त का थक्का बन जाता है जिसे थ्रॉम्बस कहते हैं तो ता इस परकार जो रक्त वाहिकाओं में रक्त का थक्का बनने की प्रकीरा को थ्रॉम्बसिस कहते हैं ये थ्रूम्बस रख्ट का वाहिकाओं में बैकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाता है कभी-कभी ये ठक्का किसी रख्ट वाहिनी में फसकर उसके ब्लोक कर देता है जिससे की ब्लड का सिर्कुलेशन रुख जाता है ये मुश्य के लिए लिखल या गातक हो सकता है रख्ट के जो स्कंदन या क्लोटिंग के प्रकिरिया को समझने के लिए कई थ्योरीज हैं ये जो जितने भी थ्योरीज हैं ये क्लोटिंग के जो फर्स्ट फॉर स्टेप्स हैं इस पे तो एग्री हैं प्रतु जो वास्तिविक जो प्रोसेस है उसके अंदर इनका कोई आपस में एक रूप नहीं है जो मुख्या स्टेप्स हैं जिन पर सहमत है वो है थ्रोंबो प्लास्टिन का बनन निर्मान, थ्रोंबिन का निर्मान और फाइब्रिन का निर्मान विविन जैव विगयनिक तक्नीकी अदिनों से इसपस्ट हो चुका है कि जो ब्लड क्लोटिंग की क्रिया है ये इतनी सरल नहीं है जितनी दिखती है पन्तु ये एक चेन रियक्शन ये शेंक्राबत क्रिया है जिसके कहीं कारका बाग लेते हैं तो रक्त स्कंदन या ब्लड क्लोटिंग की जो प्रोसेस को समझने से पहले हमें विविन जो फैक्टर्स ब्लड क्लोटिंग में भाग लेते हैं उनको आवशक है पड़ना तो ब्लड क्लोटिंग फैक्टर्स ब्लड क्लोटिंग के अंदर 13 फैक्टर बाग लेते हैं 1904 में रक्स कंदन ब्लड क्लोटिंग पर एक कमिशन बठाया गया था जिसके जिन्होंने जो सिपारशे की थी तो जो ब्लड क्लोटिंग में भाग लेने वाले फैक्टर्स हैं उनको रोमन संक्य में प्रदर्शित करते हैं इनकी संक्या 13 है पहला फैक्टर है फाइब्रिनोजन ये वर्चू ने 1845 में इसकी खोज की थी फैब्रिनोजन एक उच मोलीकुलर वेट वाला प्रोटिं है जो की प्लाजमा में पाए जाता है रक्त के थक्का जमने में ये एक्टिव रूट से भाग लेता है और एपोटेंट रोल पेदा करता है प्लाजमा में पाए जाने वाला ये सालूबल प्रोटिं है जिसका मोलेकुलर वेट चार लाग से पांच लाग होता है ये एक गलाइको प्रोटिं है और लीवर के दवारा इसका निर्मान किया जाता है जो ब्लड का थक्का बनते समय ये प्रोटीन अगूलनशील इनसालूबल फाइब्रस या तंतू रूपी फाइब्रिन में परवर्टित हो जाती है इसके तंतू लगवग 0.4 माइक्रोन लंबे होते हैं फाइब्रिनोजन का ये एक बायलोजिकल प्रोपोटी है कि ये एक विशिस्ट कारक थ्रॉम्बिन की उपस्तिती में ही रग्त का क्लोट बनाता है दूसरा अफेक्टर है प्रोथ्रॉम्बिन इस कारक की जो खोश थी वो श्मिट ने की थी सन 1863 में ये एक ये भी एक ग्लाइको प्रोटीन है यो कि लीवर में जिसका सिंथेसी या निर्मान होता है तथा ये ब्लड प्लाजमा में रहता है इसके निर्मान के लिए विटामिन ए जुरूरी होता है प्रो थ्रोम्बीन का Molecular Weight 6-9000 होता है प्रो थ्रोम्बीन प्लाजमा में जो निश्क्रिय ये इनेक्टिव रूप में पाजाता है प्रंटू ब्लड क्लोटिंग की प्रोसेस के समय है ये थ्रोमो प्लास्टिन नामख प्रो थ्रोम्बीन एक्टिवेटर फेक्टर था calcium lines की presence में यह inactive pro thrombin screate thrombin में बदल जाता है thrombin का molecular weight 33,000 होता है third कारक जो है factor है thromboplastin यह tissue cells और blood pelletedness या thrombocytes केते हैं जिसको मैं पाए जाने वाला एक lipoprotein है ये tissues और thrombocytes में निश्क्रिय अवस्ता pro-thromboplastin के रूप में secret होता है ये inactive pro-thromboplastin एक powerful activator pro-convertin enzyme की presence में सिक्रिय थromboplastin में बदल जाता है fourth factor है calcium ends, calcium की जो direct role blood clotting में नहीं है प्रन्तु ये एक से कारग या co-factor के रूप में कारे करते हैं तथा pro-thrombin को thrombin by fibrinogen में co-fibrin में बदलने के में इनकी presence आवश्यक होती है पांचमा factor है levile factor इस कारग की खोज औरन ने 1947 में की थी ये tissues और plasma factors के द्वारा pro-thrombin को thrombin में बदलने के लिए आवश्यक है ये serum में नहीं पाजाता है क्योंकि ये blood coating के समय प्रियुक्त हो जाता है इसे pro-exilin भी कहते हैं factor 6 है exilin ये pro-exilin का एक hypothetical activator है hypothetical activator का मतलो खोज ऐसा कोई चीज नहीं मिली है लेकिन ऐसा माना जाता था कि ये इस परकार का कोई पतार्थ है जो कि exilin को convert करता है आज कल इसकी कोई माननता नहीं है और इसका कोई role भी नहीं है factor 7 है stir या pro-convertin factor ये factor एक plasma protein है इसका निर्मान भी liver में होता है ये जो factor है ये जो शतीग्रस उत्तक है ये टीशू है से pro-thrombin activator के निर्मान के लिए अवश्यक होता है ये pro-thrombin को thrombin में बदलने में सहाइक होता है ये थक्का बनने के उपरांत भी serum में उपस्तिद रहता है इसे आटो-prothrombin B कहते है factor 8 है anti-hemophilic factor या anti-hemophilic globulin ये एक glycoprotein है जिसका निर्मान लिवर में होता है ये pro-thrombin activator के निर्मान ही तू अवश्यक होता है blood clotting के समय fibrosan के साथ जुड़ जाता है और serum में absent होता है इस कारक की कमी से चोट ग्रस्ट स्थान से blood breeding नहीं रुपती है इस प्रकार के रोग को hemophilia कहते है factor 9 है Christmas factor ये भी एक glycoprotein है जिसका निर्मान लिवर के अंदर होता है इसके synthesis के लिए vitamin के अवश्यक होता है ये कारक रक्त गटकों से प्रोथ्रमबिन सक्रिय कारक निर्मान के लिए अवश्यक होता है ये plasma में पाए जाता है ब्लड प्लोटिंग के द्वारन जमने के लिए उत्प्रेजित किये जाता है इसकी जो activity है सीर में भी देखी जा सकती है इसकी कमी से हेमोफिलिया नामक रोग इसके कारण भी होता है इसमें Christmas disease भी कहते हैं क्योंकि इस factor का जो सबसे पहला case रोगी था वो Christmas नाम का था इसे autoprothrombin second या platelet factor second भी कहते हैं 10th clotting factor है Stuart factor ये एक glycoprotein है इसका निर्मान भी liver में होता है ये plasma में निश्क्रिये या inactive वबस्ता में पाया जाता है blood clotting के समय within factors की presence में ये active हो जाता है इसकी कमी से जो अपने नाजुग या कोमल टिशूज है नाक बेजोडों से bleeding होती रहती है कि शिकायत समान नतरहती है factor 11 है plasma thromboplastin antecedent ये भी glycoprotein है और इसका निर्मान भी liver के द्वारा किये जाता है ये plasma में निश्क्रिये अवस्ता में पाया जाता है ये भी prothrombin activator के निर्मान में सहायक होता है इसकी कमी से चोड़ ग्रस थान से bleeding जारी रहती है जिसे hemophilia disease कहते हैं तो hemophilia disease हमने देख लिए तीन कारणों से होती है next 12 factor है heigman factor ये भी एक glycoprotein है ये plasma में inactive अवस्ता में पाया जाता है ये शती ग्रस्त रक्त भाईका के संपर्क में आते ही सिक्री हो जाता है और prothrombin activator का निर्मान करता है इसे surface contact कारण भी कहते है इस कारण की कमी से रक्त का थपका जमने में अधिक समय लगता है जैसे आगे पढ़ेंगे कि surface contact में जो first factor ये आता है इसके बाद chain reaction स्टार्ट होता है last factor है fibrin stabilizing factor ये एक glycoprotein है और plazma में बाए जाता है रक्त blood clotting के समय ये calcium की presence में अधिक स्क्रिय होकर जो fibrin को जो की arguland shield होती है arguland shield तंतू में अवस्ता fibrin में convert कर देता है इसकी कमी से bleeding होती है इसे low key lower end factor भी कहते है इन 13 factors के इलावा blood जो platelets हैं blood से सीन तरह के बतायत है RBC, WBC और platelets platelets भी blood clotting के लिए आवशक होते हैं blood clotting के दोरान ये खुरदरी सता surface, rough surface या जो की चोटिल स्थान पर होता है वहाँ पर ये platelets चिपल जाते हैं और वहाँ पर एक गुच्छा बना लेते हैं और blood clotting के लिए आवशक फॉस्फोलेकिड लिपिड्स ये सिक्रीट करते हैं जिससे की blood clotting होती है थैक्स पर जाए जिससे की बनाउन लिए